उस साल थंड इतनी जादा पड़ी थी कि स्वर्ग के लोग भी थंड के मारे सिकोड़ गए थे यमलोग में यमराज चद्दर ओड़ कर बैठे हुए थे चित्रकोप्त कितनी थंड है आज इस साल कुछ ज्यादा ही थंड नहीं पड़ी है हाँ यमराज थंड के मारे बोलती बंद हो रही है लेकिन क्या करे काम तो करते रहना होगा किसी को उठा के यहां लाना पड़ेगा धर्ती पर भी थंड का कहर कुछ जाद ही था इतनी थंड में खासकर बुढ़े लोगों की समस्याएं बढ़ जाती है ऐसे में मदनलाल थंड के मारे पूरी तरीके से काबू हो गया था बाहर थंडी थंडी हवा चल रही थी और मदनलाल कमरे के अंदर कमबल ओड़ कर सो रहा था मदनलाल अपाही चै उसका एक पैर ठीक से काम नहीं करता है इसलिए वो आसानी से उठकर कहीं जा नहीं सकता इसलिए उसने सोय हुए ही अपने बेटे को बुलाया बेटा बेटा एक बारे धराना उस वक्त उसका बेटा रमेश आया क्या हुआ पिता जी आप ठीक तो है रमेश ने मदनलाल के शरीर पर हाथ रख कर चेक किया तो देखा मदनलाल को बुखार है ये क्या आपको तो तेज बुखार है रुक्या मैं अभी दवाई लाता हूँ नहीं बेटा उसकी जरूरत नहीं है इतने रात को बाहर मत जा मैं ठीक हो जाऊंगा नहीं पिता जी मैं अभी आता हूँ रमेश के एक पांस साल की बेटी है उसका नाम गुड़ी है उसकी माँ उसे जनम देते वक्त ही मर गई थी गुड़ी अपने दादा जी से बहुत प्यार करती है उसने कहा हाँ पापा आप जाएए मैं दादा जी का खयाल रखूंगी रमेश दवाई खरीदने चला गया और गुड़ी अपने दादा जी का सर दबाने लगी लेकिन बाहर रमेश के साथ एक हादसा हो गया रमेश दवाई की दुकान में जाने के लिए रास्ता पार कर रहा था चारों तरफ कोहरा ही कोहरा था और उसमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था और इसलिए रमेश को कुछ नहीं दिखाऊ और एक गाड़ी ये आकर उसे पतका मार दिया रमेश का देहान थो गया ये बात जब मदनलाल और गुड़ी को पता चली तब वो दोनों बहुत रोए पापा ये आपको क्या हो गया पापा बेटा मैंने कहा था कि मत जा लेकिन तुने मेरी बात नहीं सुनी वापस आजा बेटा वापस आजा रमेश का अंतिम संसकार किया गया गुड़ी अनाथ हो गई मदनलाल ने उसे गोद में बिठा कर कहा तो चिंता मत कर बेटी मैं हूँ तेरे साथ मैं तुझे छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगा गुड़ी अपने दादा जी के गले लग गए मैं आपका हत कभी नहीं छोड़ूगी कभी नहीं चाहे कुछ भी हो जाए उधर रमेश यब यमलोक में गया तब यमराज उसे देखकर चौँक गए और यमदूद से कहा ये क्या ये तुम किसे उठा लाए हो मैंने तो इसके पिता मदनलाल को यहां लाने के लिए बोला था गल्ती हो गई माफ किजिए यमराज गल्ती अब इस गल्ती की भरपाई कौन करेगा इसे वापस छोड़ कर आ जाओं क्या ये क्या कोई मजाग चल रहा है इसे भेजना तो पड़ेगा लेकिन ऐसे नहीं दूसरे तरीके से ये बोलकर यमराज ने रमेश को एक नवजाद बच्चा बना दिया और धर्ती पर भेज दिया रमेश एक नवजाद बच्चे के रूप में एक डस्पिन में पढ़ा रहा उस तरफ मदनलाल का बुखार बढ़ता ही गया लेकिन वो करे भी तो क्या करे अभी वही गुड़ी का सहरा है उसके बाद वाले दिन गुड़ी जब कहीं जा रही थी तब उसे एक नवजाद बच्चे के रोने की आवाद सुनाई थी और उसने देखा कि डस्पिन में एक बच्चा पढ़ा हुआ है गुड़ी को दया आई और वो उसे उठा कर घर ले गई उसे पता भी नहीं चला कि उसके पापा बच्चे के रूप में धर्ती पर आये है दादा जी देखिए मैं इसे ले आई हूँ बिचारे को कोई डस्पिन में फेक कर आया था अच्छा किया बेटा बहुत अच्छा किया बिचारे को ठंड में तकलीफ हो रही होगी ये बोलकर मदनलाल ने अपना चदर खोल कर बच्चे को दे दिया उपर से यम्राज ने ये देख कर कहा इसी के लिए भेजा था उसे अब मदनलाल को आर ठंड लगेगी और मैं खुद जाकर उसे लियाओंगा यम्राज अशमा कीजिए लेकिन इस वक्त पूरे परिवार को मदनलाल की जरुरत है क्या हम अभी थोड़ी दया नहीं दिखा सकते नहीं चित्रगुप्ट जिसका जब समय आएगा वो तभी यम्लोक आएगा यही इस संसार का नियम है यम्राज सही थे लेकिन प्यार का बंधन जन्म और मृत्यों से भी बढ़ कर होता है यह भी सच है दो दिन बीद गए मदनलाल का बुखार और जादा बढ़ गया और एक रात वो दर्द के मारे तड़पने लगा गुड़ी उनके हाथ पर सहलाने लगी अभी ठीक हो जाएगा दादा जी अब जिन्ता मत कीजिए उन लोगों के पास अब एक पैसा भी नहीं है हालत खराब देखकर गुड़ी उस बच्चे को गोध में लेकर डॉक्टर के पास गई और रोते हुए कहा डॉक्टर अंकल डॉक्टर अंकल एक पर चलिये ना मेरे साथ मेरे दादाजी बहुत बीमार है लेकिन डॉक्टर ने उसे भगा दिया जा भाग यहाँ से वैसे वैसे तो है नहीं भाल तुम्हें समय बर्बात कर लिये मेरा भाग डॉक्टर ने गुड़ी को भगा दिया गुड़ी बाहर आकर रोती रही और रोते हुए दवाईयों की दुकानों में भी गई लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं कि वो रोते हुए घर लोटी इतने में मदनलाल की हालत बहुत खराब हो गई थी गुड़ी मदनलाल का हाथ पकड़ कर बैठ गई दादा जी मुझे बाफ कीजीगा मैं आपके लिए कुछ भी नहीं कर पाई रो मत बेटी करना तो मुझे तेरे लिए चाहिए था लेकिन मुझे भगवान ने ऐसे बनाया है मैं क्या करूँ उसी वक्त यमराज वहाँ पहुँच गय मदनलाल चल मेरे साथ तेरा समय आ गया है यमराज को देखकर मदनलाल की आँखों से आँसू टपकने लगे गुड़ी ने यमराज से विंती की यमराज जी आप मेरे दादा जी को मत ले जाए उनके सिवा मेरा कोई नहीं है लेकिन यमराज किसी की बात थोड़ी सुनते हैं वो तो सिर्फ नियम का पालन करते हैं यमराज ने कहा तुम्हारे दादा जी को जाना ही पड़ेगा यही नियम है घट्या नियम है मैं नहीं मानती मैं अपने दादा जी का हाथ नहीं छोड़ूगी यह बोलकर गुड़ी ने मदनलाल का हाथ कसकर पकड़ लिया यमराज ने उसे हट जाने के लिए कहा लेकिन गुड़ी नहीं हटी ठीक है कोई बात नहीं मैं मदनलाल को ले कर ही जाऊंगा यमराज ने मदनलाल का हाथ पकड़ा और उसे लेकर यमलोग की ओर चल दिये लेकिन प्यार के बंधन के बारे में तो हम सब को पता है गुड़ी ने अपने दादा जी का हाथ नहीं छोड़ा वो भी अपने दादा जी के साथ चल दी ओर्ख बच्ची अपने दादा जी का हाथ छोड़ नहीं छोड़ूगी, मैं अपने पापा अपनी मा को नहीं बचा पाई, लेकिन मैं अपने दादा जी को बचा कर ही रहूँगी। बेटी, तू लोट जा बेटी, यही विधी का विधान है, यह हम सब को मानना पड़ेगा। लेकिन गुड़ी ने जिद बगड़ी रखी, उसे यकीन था कि उसके जिद और प्यार के सामने विधी का विधान भी जुक जाएगा, उस तरफ वो बच्चा घर पर ही सोया रहा, और ये दोनों यमलोक में पहुँच गए। एं, ये क्या प्रभू, ये जोटी से बच्ची क्यों आई है यहां, उसका तो अभी तक समय नहीं आया। ये लड़की बड़ी जिद्धी है, ये खुद यहां आई है। मैं यहां अपने दादाजी को वापस लेने के लिए आई हूँ। लेकिन जो एक बार यमलोक आ जाते हैं, वो और कभी नहीं लोटते। तो फिर मुझे भी यहां अपने दादाजी के पास रख लीजे। नहीं, ये नहीं हो सकता, तुम्हें अभी जिन्दा रहना होगा, तुम्हारा समय अभी तक नहीं आया है, तुम्हें लोटना होगा। गुड़ी ने यमराज के पैर पकड़ लिये। यमराज, अब तो बहुत शक्तिशाली हो, क्या आप मेरे दादाजी को लोटा नहीं सकते, आप चाहे तो ये कर सकते हैं, यमराज। लेकिन मैं करूंगा क्यों, यही तो नियम है। क्या प्यार के लिए नियम नहीं बदला जा सकता। नहीं। तब ही चित्र गुप्त ने कहा, जा सकता है प्रभू, अगर किसी ने मदनलाल के लिए अपनी जान कुरवान की, तो ये संभव है। हाँ, मैं दूंगी जान, मेरे दादाजी को बस सिंदा रखना। ये सुनकर मदनलाल भावुख हो गया और बोला, नहीं बेटी, तू अभी छोटी है, तेरे सामने बहुत बड़ी जिंदगी पड़ी है, तू जा, वापस जा। नहीं दादाजी, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। कुछ देर इसी तरह बीट गए, यमराज को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, इस पास साल की बच्ची को देखकर उनके मन में तो दया आ रही थी, लेकिन वो भी नियम की रसी से बंधे हुए थे, लेकिन तभी एक चमतकार हो गया, वो छोटा सा बच्चा जो असल में को प्यारा हो गया, वो यमलोक में पहुच गया और फिर से रमेश बन गया, ये क्या, मैंने तो तुम्हें अभी भेजा था धरती पर, फिर वापस क्यों आ गए, मुझे नहीं जिना ऐसे, अपने पिता जी, अपनी बेटी के बिना मैं जी के क्या करूंगा, आप मेरी उम्र मेरे पिता जी को दे दीजिए, गुड़ी को समझ में आ गया कि वो जिसे बच्चा समझ कर लाई थी, वो असल में उसके पिता थे, रमेश ने उसकी उम्र मदनलाल को दे दी, और मदनलाल फिर से जिन्दा हो गया, मदनलाल अपनी पोती के साथ घर पहुँच गया, और रमे जिन्दगी बिताने लगे